इस सुनहरा अवकाश देने के लिए खम्मम और नल SURYAPET जिलों के संयुक्त जिला विद्या शाखा अधिकारी श्री मदन मोहन जी को नमस्कार करते हुए करते हुए नौवीं कक्षा के छात्रों को दूसरे गानेवाली चिड़िया पाठ के दूसरे भाग में स्वागत करते हुए मेरा नाम आर रावूरी पद्मश्री है। मैं Z P H S Singarayapalem Konijerla मंडल खम्मम ज़िले में काम कर रही हूँ। मैं आपको एक पहला भाग में गानेवाली चिड़िया के बारे में बताई थी, अब दूसरा भाग है। पहले हमने उस पाठ के बारे में, उस कहानी के बारे में पढ़े थे। एक बार पुनश्चरण करती हुई आगे चलती हूँ। एक राजा था, वह बहुत ही सुंदर महल में रहता था। उन्हें अपने महल पर बहुत गर्व था। कुछ यात्री संसार के कोने कोने से आकर इस महल को देखकर इस महल के सुंदरता के बारे में यात्रा वर्णन किताब में लिखते हैं। महल के सुंदरता के साथ साथ महल के पास वाले जंगल में रहने वाली एक गाने वाली चिड़िया के बारे में भी लिखे थे। उस यात्रा वर्णन को पढ़ने के बाद राजा को उस चिड़िया के बारे में पता चला। राजा उस चिड़िया को देखना चाहते थे और उस चिड़िया की गाना सुनना चाहते थे, इसीलिए उन्होंने सेवकों को उस चिड़िया को लाने के लिए भेजे थे। सेवक भी उस चिड़िया को कभी नहीं देखे थे, इसीलिए वे लोग जंगल में ढूंढते ढूंढते उन्हें एक लड़की मिली। उस लड़की से पूछने पर वह लड़की ने बोली, हाँ, मैं उस गानेवाली चिड़िया को जानती हूँ, वह बहुत मीठे स्वर में गाती हैं। मैं काम समाप्त करके शाम को घर लौटती समय उस गाने वाली चिड़िया की गाना गाना सुनते हुए जाती हूँ। इससे मेरा पूरा थकान चली जाती है, इस प्रकार बोलती हैं। तब सैनिकों के अनुरोध पर चिड़िया ने उस गाने वाली चिड़िया को आवाज़ दी और बोली कि हमारे राजा तुम्हारे मधुर संगीत सुनना चाहते हैं, तुम अपना गाना राजा को सुनाओगी क्या? इस प्रकार पूछने पर गाने वाली चिड़िया ने उत्तर दिया कि मेरा संगीत तो इस हरे भरे खेतों में और जंगलों में अच्छा रहता है, फिर भी मैं अपना गाना राजा को अवश्य सुनाऊंगी। इस प्रकार उत्तर दी। हमने यहाँ तक कहानी को पढ़े थे, जान लिए थे और इसके साथ मैंने एक प्रश्न भी आपको दिया था। आप उत्तर लिख के अपने पाठशाला के टीचर्स को दिखाइए। अगर कोई नहीं लिखे तो इस प्रकार लिखने का प्रयत्न कीजिए। यहाँ पर मैंने स्क्रीन पर आपको दिखा आपको दिखा दे दिखाई दे रही है ना, वो वह देखकर आप अपने किताबों में लिख लीजिए। स्क्रीनशॉट चाहिए तो निकाल सकते हैं। और आगे चलेंगे तो पाठ चिड़िया, गाने वाली चिड़िया राजा राजभवन में आकर राजा को गाना सुनाने के लिए तैयार हो गई। इसीलिए अगले दिन, अगले दिन का अर्थ क्या है? नेक्स्ट डे, మరుసటి రోజు दरबार लगा हुआ था। రాజ దర్బార్ స్టార్ట్ అయింది। लड़की सहित सभी उपस्थित थे। उपस्थित शब्द का विलोम शब्द अनुपस्थित। लड़की सहित, लड़की के साथ सब लोग दरबार में चिड़िया के लिए इंतजार कर रहे थे। तभी उड़ती हुई चिड़िया वहाँ आई। तभी वह चिड़िया वहाँ पर आ गई और अपनी मधुर आवाज़ में गाने लगी। आने के बाद क्या किया? वह अपनी मधुर आवाज़ में गाना शुरू किया। उसका गाना सुनकर सभी मुग्ध हो गए। वहाँ दरबार में जो लोग हैं वो पूरे गाने सुनकर गाना सुनकर मुग्ध हो गए। मुग्ध होना शब्द का अर्थ क्या है? మోహితుడైపోవడం అంటే పూర్తిగా పాటలో నిమగ్నమైపోవడం అనమాట. చాలా చక్కగా పాడుతుంది అనేసి అందరూ కూడా నిమగ్నులైపోయారు. राजा की आंखों में तो खुशी के आंसू आ गए। राजा के आंखों में, राजा की आंखों में, आंख शब्द का अर्थ क्या है? కళ్ళు। आंखों से खुशी के आंसू, आंसू शब्द का अर्थ है కన్నీళ్ళు. ఆ కన్నీళ్ళు ఎలా ఉన్నాయట? ఆనందంతో వచ్చినటువంటి కన్నీళ్ళు. తెలుగులో కూడా అంటాం మనం దాన్ని ఆనంద బాష్పాలు.
అలాంటి ఆనంద బాష్పాల రాజుగారి కళ్ళల్లోంచి కూడా వస్తున్నాయి. వే బోలే, यहाँ जानने की बात यह है कि बच्चों खुशी के आंसू मुहावरा है यह यह मुहावरा है। आपके पास पेन है तो अंडरलाइन कीजिए। वे बोले, बाद में वे बोले, प्यारी चिड़िया तुम यही हमारे पास रहो। राजा, वे शब्द यह किनके लिए प्रयोग किया गया है? सर्वनाम शब्द, सर्वनाम वे सर्वनाम है, यह किनके लिए प्रयोग किया गया है? राजा के लिए प्रयोग किया गया है। राजा बोले, किससे बोले? चिड़िया से। प्यारी चिड़िया तुम यही हमारे पास रहो, तुम यही हमारे पास रहो, जो तुम मांगोगे वह तुम्हें मिलेगा। నువ్వు నా దగ్గరే ఉండిపో, నీకేది కావాలంటే అది ఇస్తాను. चिड़िया बोली, महाराज मैं आपके पास रहूंगी, महाराज मैं आपके पास रहूंगी। मैंने आपकी आंखों में खुशी के आंसू जो देखे हैं, क्यों रहना चाहती हैं? आपकी, आपकी शब्द, आपकी, यह सर्वनाम राजा, राजा की आंखों में खुशी के आंसू देखी है चिड़िया, इसीलिए चिड़िया बोल रही है कि आप बहुत आनंदित हो रहे हैं मेरे गाना सुनकर, इसीलिए मैं भी आपके पास रहने के लिए तैयार हूँ, इस प्रकार बोली। चिड़िया के लिए सोने का पिंजरा बनवाया गया। राजा है ना, राजा के पास किसी भी चीज़ की कमी नहीं रहती, इसलिए उन्होंने क्या किया कि चिड़िया के लिए एक सोने का पिंजरा बनवाया गया। सोने का पिंजरा मतलब क्या है? బంగారు పంజరం చేయించారు. जिस किसी चीज़ की वही इच्छा करती। इच्छा शब्द का अर्थ है కోరిక. ఏ వస్తువు కావాలని కోరుకుంటే అది రాజాకే రాజా ఉసే పూరా करता था. రాజుగారు అవి తెప్పించేవాళ్ళు. क्या क्या मांगती चिड़िया? खाने के लिए अच्छे अच्छे फल, इस प्रकार अपने इच्छा जो भी है वह मांगती तो राजा उसे पूरा करते थे। सारे राज्य में उस चिड़िया के संगीत की धूम मच गई। सारे राज्य में लोग चिड़िया की संगीत के बारे में चर्चा करना शुरू किया। धूम मच जाना शब्द का अर्थ है उसके बारे में प्रसिद्धि चंद పెరగడం। जो चिड़िया के बारे में अच्छी तरह से संगीत के बारे में बातचीत करना शुरू कर दिया। एक दिन चिड़िया को एक दिन चिड़िया को खेतों में मेहनत करने वाले किसानों की याद आई। एक दिन क्या हुआ, चिड़िया को खेतों में मेहनत करने वाले किसानों की याद आई। क्यों याद आई? क्योंकि चिड़िया पहले जंगल में रहने पर भी खेतों में काम करने वाले किसानों को, मेहनत करने वाले को अपना गाना सुनाकर उनके, उन लोगों के थकावट जो है उसे मिटाती थी। इसीलिए बहुत दिनों तक राजा के पास रहने के बाद भी उन्हें उस चिड़िया को किसानों की याद आई। इसलिए क्या किया, उन सब से मिलने वह खेतों की ओर निकल पड़ी। क्या किया, उन किसानों से मिलने के लिए पिंजरे से बाहर आकर राजमहल को छोड़कर खेतों की ओर चली गई। जब राजा को चिड़िया दिखाई नहीं दी, राजा को तो बहुत पसंद है चिड़िया, लेकिन देखने पर चिड़िया नहीं दिखाई दी तो वह दुखी हुआ। चिड़िया के लिए वह बहुत दुख हो गया और अस्वस्थ हो गया। क्या हो गया? अस्वस्थ, बीमार पड़ गए। अस्वस्थ शब्द का अर्थ है बीमार, జబ్బున పడిపోవడం అన్నమాట। अस्वस्थ का अपोजिट वर्ड विलोम शब्द क्या है? स्वस्थ। स्वस्थ, अस्वस्थ। ओके, अब तो राजा क्या हो गए? अस्वस्थ हो गए, बीमार पड़ गए। सारी प्रजा राजा की अस्वस्थता के बारे में चिंतित थी। सारी प्रजा, जो उनकी प्रजा है ना, वो पूरे राजा के बाद स्वस्थता के बारे में चिंतित हो रहे थे। चिंतित होना शब्द का अर्थ है तेलुगु में వ్యాకులత పడటం. బాగా బాధపడుతూ ఉన్నారు, రాజుగారికి ఇలా అనారోగ్యం ఏర్పడింది అని చెప్పేసి అని ప్రజలంతా బాధపడుతున్నారు. సభీ సోచనే లగే कि राजा को कैसे बचा ले। सब लोग सोचने लगे हमारे राजा को क्या होगा, कैसे बचेंगे, इस बीमार से का बाहर कैसे आएंगे, इस प्रकार सब लोग सोचने लगे। एक दिन राजा ने कमजोर आवाज में कहा, एक दिन राजा ने क्या कहा, कमजोर आवाज में, कमजोर బలహీనమైన గొంతుతోటి అన్నారు, సంగీత్ సంగీత్. क्या बोले? संगीत संगीत। चिड़िया का गाना सुनाओ, मुझे चिड़िया का गाना सुनाओ, सुनवाओ बोल के बोले थे। सभी दरबारी सोचने लगे कि चिड़िया को कैसे बुलाए।
अब चिड़िया कहाँ रहेगी, उस चिड़िया को कैसे लाना है, इस प्रकार सभी दरबारी चिंतित होने लगे। तभी उन्हें मधुर संगीत सुनाई दिया। तभी उन लोगों को अच्छी स्वर से मधुर संगीत सुनाई दिया। वे सब आवाज़ की ओर देखने लगे। सब लोग क्या करें, जिस प्र, जिस तरह तरफ से आवाज़ आ रही है उस तरफ देखने लगे। देखने पर उन्हें क्या दिखाई दिया? चिड़िया दिखाई दिया। चिड़िया अपने मधुर आवाज़ में गा रही थी। क्या कर रही थी चिड़िया? अपने मधुर आवाज़ में गा रही थी। यह देखते ही सबकी जान में जान आ गई। यह देखते ही सब लोगों के जान में जान आ गई। यह भी मुहावरा है। इस इसके नीचे भी आप अंडरलाइन कर लीजिए। जान में जान आना, इस शब्द का अर्थ है जो परेशान में रहते हैं ना, उस परेशानी से बाहर निकलने पर जो आनंद मिलता है, हाँ, निश्चिंत से रहते हैं, तब ये इस मुहावरे का प्रयोग हम करते हैं। यानी मुसीबत से निकलने पर निश्चिंत से रहना या आराम हो जाना, इस संदर्भ में हम जान में जान आना मुहावरे का हम प्रयोग कर सकते हैं। अब देखते ही देखते देखने पर देखते ही सबकी जान में या वहाँ दरबार में राजा के पास जो लोग हैं उन लोगों की जान में तो जान आ गई, यानी वे आराम हो गए। किसानों के द्वारा चिड़िया ने राजा की अस्वस्थता के बारे में सुन लिया था। तो चिड़िया को कैसे पता चला राजा अस्वस्थ है? इस बात की पता चला किसानों से। चिड़िया को किसानों के द्वारा राजा की अस्वस्थता के बारे में पता चला। तुरंत वह राजा को अपना संगीत सुनाने आ पहुंची। तुरंत వెంటనే राजा को अपना संगीत सुनाने आ पहुंची। తన సంగీతాన్ని వినిపించడం కోసం వెంటనే రాజుగారి వద్దకి వచ్చేసింది. जैसे जैसे वह गाना गाती वैसे वैसे राजा की अस्वस्थता अस्वस्थता दूर होती। जैसे जैसे वह गाना गाती, चिड़िया गाना गाना शुरू करने के बाद राजा की अस्वस्थता दूर हो गई। धीरे धीरे वह राजा स्वस्थ हो गए। धीरे धीरे राजा तंदुरुस्त बन गए, स्वस्थ हो गए। धीरे धीरे शब्द देखिए यहाँ एक ही शब्द दो तीन बार आए तो प्रयोग करें तो उसे पुनरुक्ति शब्द बोलते हैं। जम जम छम छम धीरे धीरे एक ही शब्द दो तीन बार प्रयुक्त करें तो उपयोग करें तो उसे पुनरुक्ति शब्द कहते हैं। वे चिड़िया से बोले, प्यारी चिड़िया मेरे पास लौट आओ। चिड़िया से फिर बोले थे राजा, प्यारी चिड़िया मेरे पास लौट आओ, लौट आओ, తిరిగిరా, మళ్ళీ నా దగ్గరకు వచ్చేయి అని చెప్పేసి అని అడిగారు. मैं तुम्हें हमेशा राजमहल में रखूँगा, मैं हमेशा के लिए तुम्हें राजमहल में रखना चाहता हूँ। तब चिड़िया बोली, नहीं महाराज, नहीं महाराज, मुझे अपना संगीत मेहनत करने वालों को भी सुनाना है। నా సంగీతాన్ని నేను శ్రామికులకు కూడా, కష్టపడే వాళ్ళకు కూడా వినిపించాలనుకుంటున్నాను. मैं हर दिन यहाँ आऊँगी, हर दिन, हर दिन ప్రతిరోజు, यहाँ आऊँगी, आपको भी अपना संगीत सुनाऊंगी, आपको भी मेरा संगीत जो है वह सुनाऊंगी, रोज आऊंगी। इस प्रकार चिड़िया ने राजा को उत्तर दिया। ओके बच्चों, आपको समझ में आई ना यह कहानी? कैसा लगा? कैसा लगा? अच्छा लगा ना? तो देखिए यहाँ पर शब्दार्थ है। आपको मैं कहानी पढ़ते समय ही जो शब्दार्थ आए हैं वो पूरे बोल चुकी हूँ, फिर भी एक बार देखिए। अगले दिन, अगले दिन का अर्थ क्या है? మరుసటి రోజు, రాబో రోజు, నెక్స్ట్ డే. దర్బార్ రాజసభ, సహిత్ సమేతముగా వెంట, ఉపస్థిత్ హాజరు, ముగ్ధ హోనా మోహితుడైన, ఆంసు కన్నీళ్ళు, సోనేకా పింజరా బంగారు పంజరం, ఇచ్చా కోరిక, ధూమ్ మచ్ జానా ప్రసిద్ధి పెరగడం, యాద్ ఆనా జ్ఞప్తికి రావడం, ఓర్ వైపు. और एक शब्द और बोलते हैं हम, और అంటే మరియు, लेकिन यहाँ पर ओर, ओर शब्द का अर्थ है వైపు. అస్వస్థ అనారోగ్యం, చింతిత్ వ్యాకులత పడుట, బచానా రక్షించుట, కమ్జోర్ బలహీనమైన, తురంత్ వెంటనే. और यहाँ विलोम शब्द है उपस्थित, अनुपस्थित, स्वस्थ, अस्वस्थ, प्यार, द्वेष। यह वचन भी है, देखिए आप लोग बच्चों, वचन कुछ शब्द ऐसे होते हैं, एक वचन में भी वैसा ही रहता है, बहुवचन में भी उसी प्रकार हम प्रयोग करते हैं, कोई भी बदलाव नहीं होता है। ऐसे शब्द यहाँ पर है, हमारे पाठ में आए हैं। मजदूर मजदूर, राजा राजा, सिपाही सिपाही, दिन दिन, यात्री यात्री। लेकिन यात्री शब्द बहुवचन में प्रयोग करने के लिए यात्रियों वाक्य में प्रयोग करते समय हम यात्रियों का प्रयोग करते हैं, लेकिन यात्री यात्री वैसा ही मोती मोती वैसा थोड़े और शब्द भी हैं इस तरह के शब्द, बाद में हम जान लेंगे उनके बारे में। मुहावरे भी मैंने बता लिया है। खुशी के आंसू, बहुत आनंदित होना, प्रसन्न होना, जान में जान आना, मुसीबत से निकलने पर निश्चिंत होना, आराम होना। अगर आपको ये चाहिए तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ओके बच्चों, और एक बार हम अपने कहानी को अपने शब्दों में बताएंगे, आप भी मेरे साथ बताइए बच्चों। यहाँ क्या दिखाई दे रही है आपको? एक अच्छा सा राजमहल, सुंदर राजमहल। सुंदर राजमहल में कौन रहते थे? एक राजा रहता था। उसे अपने महल पर बहुत गर्व था, क्योंकि वह महल बहुत सुंदर था, इसीलिए राजा को भी उस महल पर बहुत गर्व था। और क्या हुआ, उस महल को देखने के लिए यात्री आए थे कोने कोने से, संसार के कोने कोने से आए थे यात्री। उन्होंने अपने यात्रा वर्णन पुस्तक में राजमहल के बारे में लिखे थे और उसके साथ एक गानेवाली चिड़िया के बारे में भी लिखे थे। यात्रा वृत्तांत पढ़ने के बाद राजा को उस चिड़िया को देखना चाहे थे, राजा उस चिड़िया को देखना चाहे थे, इसीलिए सैनिकों को जंगल भेजे थे ढूंढने के लिए। जंगल में सैनिक ढूंढने पर एक लड़की मिली। उस लड़की से पूछने पर उस लड़की ने आवाज़ देकर चिड़िया से पूछी, राजा के सामने तुम अपना गाना सुनाओगी क्या? इस प्रकार पूछने पर चिड़िया ने, मेरा संगीत तो हरे भरे जंगलों में अच्छा रहता है, फिर भी मैं अपने हमारे राजा को मेरा गाना अवश्य सुनाऊंगी। इस प्रकार बताने के बाद दूसरे दिन चिड़िया दरबार में राजा के सामने गाना गाने के लिए निकल पड़ी। इस दरबार में राजा लड़की सहित बहुत लोग भी उपस्थित थे। उन सब के सामने चिड़िया ने अपना गाना सुनाई, अपने गाने गाना सुनाई। इस गाना सुनने के बाद राजा बहुत आनंदित हो गए और उस लड़की इस चिड़िया से बोले, मेरे पास रहो। तब चिड़िया भी रहने के लिए अपनी मंजूरी दे दी। और क्या हुआ, राजा ने चिड़िया के लिए एक सोने का पिंजरा बनवाया। वो सोने के पिंजरे से भी रोज गाना गाकर राजा को आनंदित करवाती थी यह चिड़िया।
पूरे राज्य में लोग भी उस चिड़िया के बारे में चर्चा कर रहे थे। बाद में एक दिन चिड़िया को गाने खेतों में काम करने वाले मेहनों मेहनतों करने वाले किसानों की याद आकर अपने गाना सुनाने के लिए वह खेतों की ओर निकल पड़ी। इस बात को जानकर राजा बहुत दुखित हो गए और अस्वस्थ हो गए, बीमार पड़ गए। इस विषय को अन्य किसानों के द्वारा पता चलने पर पक्षी चिड़िया राजमहल में जाकर राजा के सामने अपने गाना सुनाई। धीरे धीरे राजा स्वस्थ रह गए, बन गए और चिड़िया से फिर भी फिर पूछे, हे चिड़िया तुम मेरे पास रहो। इस प्रकार पूछने पर चिड़िया क्या बोले, नहीं महाराज, मेरा गाना तो खेतों में मेहनत करने वाले मजदूरों को, किसानों को भी सुनाना है, इसीलिए मैं अपना गाना आपको भी सुनाऊंगी। सुनाने के लिए रोज़ मैं मैं यहाँ आऊँगी। इस प्रकार कही। तो बच्चों आपके समझ में आ गया है इस कहानी में चिड़िया राजा राजा के साथ साथ राजा को कितना महत्व दिया, उतना महत्व किसानों को भी दिया। इस प्रकार यहाँ तक हमने कहानी पढ़ ली है। आपको कैसा लगा बच्चों में कहानी अच्छा लगा ना? तो फिर आपको एक प्रश्न देना चाहती हूँ मैं, वो भी अभिव्यक्ति सृजनात्मकता के अंतर्गत एक प्रश्न है। राजा ने चिड़िया के लिए सोने का पिंजरा बनवाया था, आपकी नज़र में चिड़िया को पिंजरे में रखना उचित था और क्यों? राजा ने चिड़िया को राजा ने चिड़िया के लिए क्या बनाया था? सोने का पिंजरा बनवाया था। क्या चिड़ियों को पिंजरे में रखना उचित है? आपको क्या लगा, रखना अच्छा है या नहीं? इसके बारे में अपने विचार लिखिए। ओके बच्चों, इसके साथ मैं एक बार छोटे छोटे प्रश्न पूछूंगी, आप उत्तर देते जाइए। ओके, यहाँ पर हमने पहले से आएंगे। राजा को किस पर गर्व था? राजा को अपने महल पर बहुत गर्व था। किस पर उन्हें बहुत गर्व था? राजा को अपने महल पर बहुत गर्व था।
उस महल को देखने के लिए कौन कौन आते थे? उस महल को देखने के लिए संसार के कोने कोने से यात्री आते थे। आने के बाद यात्री क्या करते थे? जो यात्रा कर, करने के बाद वो लोग राजमहल की सुंदरता के साथ साथ एक गाने वाली चिड़िया के बारे में भी लिखे थे। गाने वाली चिड़िया कहाँ रहती हैं? गाने वाली चिड़िया राजमहल के पास वाले जंगल में रहती थी। कहाँ रहती थी? राजमहल के पास वाले जंगल में रहती थी। समझ में आई बच्चों? और चिड़िया को ढूंढने के लिए कौन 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 गए? सैनिक, राजा के सेवक चिड़िया को ढूंढने के लिए कहाँ गए थे? जंगल गए थे। जंगल में सैनिकों को कौन दिखाई दिए? ढूंढने पर एक लड़की मिली। कौन मिली? एक लड़की मिली। कौन दिखाई दिए? एक लड़की दिखाई दी। उस लड़की ने सैनिकों से क्या बोली? हाँ हाँ, मैं उस गाने वाली चिड़िया को जानती हूँ, वह बहुत मीठे स्वर में गाती हैं। जब वह काम सम, मैं काम समाप्त करके घर जाती हूँ तो उसके मीठी मीठे मीठा मीठा गाना सुनती हूँ और इससे मेरा थकान दूर हो जाती है। इस प्रकार उत्तर दिया। और लड़की के पूछने पर चिड़िया ने क्या उत्तर दिया? मेरा संगीत तो इन हरे भरे जंगलों खेतों में अच्छा लगता है, फिर भी मैं राजा को अपना गाना अवश्य सुनाऊंगी। और क्या हुआ? चिड़िया के गाना सुनकर राजा चिड़िया से क्या बोले? राजा ने चिड़िया से बोला कि बोले कि प्यारी चिड़िया, तुम यही हमारे पास रहो, जो तुम मांगोगे मांगोगी वह तुम्हें मिलेगा। तब चिड़िया क्या बोली? चिड़िया ने, महाराज मैं आपके पास रहूंगी, मैंने आपकी आंखों में खुशी के आंसू जो देखे हैं। इस प्रकार फिर एक दिन चिड़िया राजमहल छोड़कर कहाँ गई? एक दिन चिड़िया खेतों में मेहनत करने वाले किसानों की याद आकर उन्हें देखने के लिए खेतों की ओर चल पड़ी, निकल पड़ी। अच्छा, तो राजा अस्वस्थ क्यों हो गए? क्योंकि चिड़िया राजमहल को छोड़कर जाने के बाद चिड़िया के लिए तरस कर राजा चिड़िया के लिए अस्वस्थ हो गई है, बहुत दुखी हुआ, बाद में अस्वस्थ भी हो गए हैं। किसके, किनके लिए राजा अस्वस्थ हो गए? गाने वाली चिड़िया के लिए। सारी प्रजा क्यों चिंतित थी? सारी प्रजा राजा की अस्वस्थता के बारे में चिंतित थी। एक रोज, एक दिन राजा कमजोर आवाज में क्या कहा? संगीत संगीत, चिड़िया का गाना सुनवाओ। इस प्रकार राजा ने लोगों से पूछा था। और और सभी दरबारी के सामने एक गाना सुनाई दिया। वह गाना किसका गाना है? गा, चिड़िया की गाना है। जान में जान आना, इस शब्द, इस मुहावरे का अर्थ क्या है? जान में जान आना मुहावरे का अर्थ है मुसीबत से निकलने पर निश्चिंत होना। और राजा स्वस्थ बनने पर चिड़िया से क्या पूछे थे? प्यारी चिड़िया, मेरे पास लौट आओ, मैं तुम्हें हमेशा राजमहल में रखूँगा, इस प्रकार पूछा था। तब चिड़िया ने क्या उत्तर दी? नहीं महाराज, मुझे अपना संगीत मेहनत करने वालों को भी सुनाना है। मैं हर दिन यहाँ आऊँगी, आपको भी अपना संगीत सुनाऊंगी। इस प्रकार उत्तर दिया। कैसे लगा बच्चों? कहानी कैसा है? अच्छा लगा ना आपको? इसीलिए आप, मैं जो अभिव्यक्ति सृजनात्मकता में प्रश्न दिया ना, उस प्रश्न का उत्तर लिखकर फिर पाठ भी एक बार पढ़कर नए शब्दार्थ जानकर तीसरे भाग में जरूर मिलेंगे। धन्यवाद।